आज की हमारी रेसिपी है chicken mughlai masala. इस रेसिपी को आप एक बार ट्राई करें, रेस्टोरेंट जाकर चिकन खाना भूल जाएँगे, इतनी टेस्टी है। तो चलिए देर ना करते हुए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel sony's kitchen, जहां पर आप देखेंगे अपने मनपसंद की स्वादिष्ट रेसिपीज़। तो देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। वीडियो देखने के बाद आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। इस रेसिपी के लिए मैंने लिया है आधा किलो चिकन। इसे मैंने क्लीन कर लिया है। अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। सबसे पहले इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप दही। ज़्यादा खट्टा दही ना ले, गाढ़ा वाला दही ले। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसी के साथ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अब हम आधा नींबू का रस डालकर मसालों को चिकन के ऊपर अच्छे से रब करते हुए मिला लेंगे। और अगर टाइम हो तो एक घंटे के लिए चिकन को मैरिनेट करने के लिए रख दे। अगर टाइम नहीं है तो आधा घंटा कम से कम रखे, इससे चिकन बहुत अच्छे से टेंडर हो जाएगा। जब तक चिकन मैरिनेट होता है तब तक हम यहाँ पर प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज को फ्राई करने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा तेल की ज़रूरत होगी। इस रेसिपी के लिए हमें फ्राइड अनियन चाहिए। मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के प्याज को पतले पतले काट कर रखा है। हाई फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए प्याज को हम फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर एकदम गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये देखिए प्याज फ्राई हो गया है, इसे हम निकाल कर साइड में रखेंगे। और ये जो हमने कढ़ाई में इतना सारा तेल लिया है, ये तेल भी हम निकाल देंगे। हमें ग्रेवी के लिए जितना तेल चाहिए उतना ही कढ़ाई में रखेंगे। अब जो हमने प्याज को फ्राई किया था उसे एक मिक्सर जार में लेंगे। दस बादाम और बारह काजू आधे घंटे पहले मैंने भिगो दिया था, इसे डाल देंगे। और इसी के साथ तीन हरी मिर्च डाल करके इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे, जो कि यहाँ पर रेडी हो गया है। चिकन को मैरिनेट करने के लिए रखे हुए एक घंटा हो चुका है। चलिए अब हम चिकन को पकाना शुरू करते हैं। मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं यहाँ पर, जैसे कि एक स्टार अनस, चार लौंग है, तीन छोटी इलायची और आठ से दस काली मिरी, एक तेज़पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा। खड़े मसालों को कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे। जैसे ही मसाला भून जाए तब हम इसमें मैरिनेट करके रखे हुए चिकन ऐड करेंगे और हाई फ्लेम पे चिकन को अभी हमें पाँच मिनट तक भूनना है। बीच बीच में चलाते रहेंगे और पाँच मिनट तक इसे भून लेंगे। जैसे जैसे चिकन पक रहा है, यहाँ पर चिकन भी पानी छोड़ रहा है और ये पानी पूरा सूख ना जाए तब तक हमें इसे भूनना है। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं पानी सूख चुका है, तेल इसमें से अलग हो गया है।
अब हम इसमें कुछ पाउडर मसाला ऐड करेंगे। उससे पहले फ्लेम को लो पे कर देंगे ताकि मसाले जले ना। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच तीखा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप अगर तीखा कम खाते हैं तो क्वांटिटी कम कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर, इससे ग्रेवी में बहुत अच्छी कलर आएगी। इसके जगह चाहिए तो आप देगी मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं। डेढ़ छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें फ्राइड अनियन और काजू बादाम का पेस्ट भी डाल देंगे और उसी के साथ दो से तीन बड़े चम्मच पानी भी डालेंगे। मिक्सचर जार में ही थोड़ी सी पानी लेकर मैं डाल रही हूँ, जिससे मिक्सचर जार में जो मसाले लगी हुई है वो भी वेस्ट नहीं होगा। फ्लेम को इस समय हम मीडियम पे कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए फिर से चिकन को भून लेंगे। इस तरह से चिकन को भून लेने से चिकन बहुत ही टेस्टी बनती है। और आप इसकी कलर देखिए कितनी अच्छी आई है और जैसे जैसे ये और भुनेगा ना, कलर और भी चढ़ जाएगा। चिकन को भूनते हुए तीन से चार मिनट हो गया है। अब हम इसमें दो छोटे चम्मच गरम मसाला पाउडर डालकर मिला लेंगे। अब हम ये चिकन को पकाने के लिए पानी ऐड करेंगे, क्योंकि ये चिकन करी नहीं है, chicken mughlai masala है। इसकी ग्रेवी बहुत ही थिक रहेगी, इसीलिए सिर्फ एक ग्लास इसमें पानी ऐड करेंगे। इतना पानी चिकन को पकाने के लिए काफ़ी है। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। ध्यान रखें चिकन को मैरिनेट करते समय हमने इसमें नमक डाला है, तो इस समय हम कम नमक डालेंगे और चिकन को ढक कर 10 से 12 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे। ध्यान रखें बीच बीच में ढक्कन खोलकर चलानी है, क्योंकि इसमें काजू बादाम का पेस्ट है तो मसाले तले, तले पे लगकर जल ना जाए। 10 मिनट के बाद चिकन अच्छे से पक चुकी है, ग्रेवी काफ़ी सूख चुका है, कलर तो कितनी बढ़िया आई है इसकी। अब हम इसमें तीन हरी मिर्च को चीरा लगाकर डालेंगे। इस समय हरी मिर्च डालने से इसमें एक ताज़ी स्पाइसीनेस आती है। अभी इसको और दो मिनट के लिए हमें पकानी है, तो चलिए इसे ढक देते हैं और दो मिनट के लिए चिकन को पका लेते हैं। और ये लीजिए, अब हमारा रेडी हो गया है chicken mughlai masala. बहुत ही अच्छी कलर, कंसिस्टेंसी भी परफेक्ट है। अब हम फाइनली इसमें कटी हुई धनिया पत्ता डालेंगे, फ्लेम को ऑफ करके गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप ये chicken mughlai masala राइस और पुलाव के साथ बहुत अच्छा एंजॉय करेंगे। नान के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो दोस्तों ये रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आपको अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. अपना बहुत बहुत ध्यान रखें।